हरिओम। स्वागत है आप सभी का आज के इस व्याख्यान में। हम सभी लोग लघुसिद्धान्तकौमुदी पढ़ रहे हैं और उसमें आज अजंत पुल्लिंग अजंत स्त्रीलिंग प्रकरण का संभवतः यह यदि भगवान की इच्छा हुई तो यह अंतिम पाठ होने वाला है। इसमें कुछ शब्दों को देखेंगे। कल हमने अंतिम व्याख्यान में, इससे पहले वाले व्याख्यान में कल देखा था कि किस तरह से क्रोष्टु शब्द क्रोष्ट्री शब्द बन जाता है स्त्रीलिंग में। कैसे, कौन सा नियम लगता है? सबसे पहले ये वाला नियम लगता है स्त्रियाम च। स्त्रियाम च क्या कहता है? स्त्रियाम च कहेगा कि स्त्रीलिंग में भी, किसमें? स्त्रीलिंग में भी जो क्रोष्टु शब्द है वह त्रिजंतवद रूपम लभते, त्रिजंत की तरह बन जाया करता है। यानी क्रोष्टु शब्द क्रोष्टु नहीं रह जाता, वह क्रोष्ट्री बन जाता है। कब? स्त्रीलिंग में। और यदि इसको स्त्रीलिंग में ले जाना हो तो यह क्रोष्ट्री तो बन गया, पर ऋकारांत होने के कारण ऋण से इससे ङीप प्रत्यय जुड़ेगा और ङीप का ई बचेगा, क्रोष्ट्री ई, इको यणचि से इस री के जगह पर र होकर क्रोष्ट्र ई क्रोष्ट्री बन गया था। तो क्रोष्टु शब्द स्त्रीलिंग में क्या बन जाता है? क्रोष्ट्री, और इसका गौरी शब्द की तरह, नदी शब्द की तरह रूप चला सकते हैं। ठीक है, जल्दी जल्दी मैं सूत्र सहित बोल जा रहा हूं एक बार, क्योंकि बार पढ़ चुके हैं, फिलहाल कई बार पढ़ चुके हैं, उस तरह के कई शब्द पढ़ चुके हैं। तो क्रोष्ट्री सुप्रत्यय लगने पर क्रोष्ट्री ही रह जाएगा। हल ज्ञाभ्यो दीर्घा सुति से प्रकृतम हल सूत्र से सु का सा लुप्त हो जाएगा। औ लगने पर क्रोष्ट्री औ, पहले प्रथम पुरुष वर्ण से पुरुष वर्ण दीर्घ होने लगा, लेकिन दीर्घा जसी च से उसका निषेध हो जाएगा। और फिर उसके बाद इको यणचि से क्रोष्ट्री औ में यण संधि होकर क्रोष्ट्र्यौ ऐसा रूप बन जाएगा। फिर क्रोष्ट्री अस, शस का अस बच, जस का अस बचेगा, क्रोष्ट्री अस, इको यणचि से यण हो जाएगा, दीर्घा जसी से पूर्व सवर्ण का निषेध होने के कारण, पूर्व सवर्ण दीर्घ का निषेध होने के कारण आ, इको यणचि से यण होकर क्रोष्ट्र्यस क्रोष्ट्र्यः बन जाएगा। ठीक है, क्रोष्ट्री अम क्रोष्ट्रीम, क्रोष्ट्री औट क्रोष्ट्र्यौ, क्रोष्ट्री शस, यहां पर क्या होगा? प्रथम एवं पूर्व सवर्ण लग जाएगा, दीर्घा जसी च उसका निषेध नहीं कर पाएगा। तो क्रोष्ट्री अस क्रोष्ट्रीस, सा को ऋतु विसर्ग कर लेंगे, क्रोष्ट्री रूप बन जाएगा। फिर क्रोष्ट्री टा, इको यणचि से क्रोष्ट्री में जो ई है उसको या कर लिया जाएगा, क्रोष्ट्र्या हो जाएगा। क्रोष्ट्रीभ्याम क्रोष्ट्री भी, क्रोष्ट्री ङे गित प्रत्यय होने के कारण आण नद्याह सूत्र से गित प्रत्ययों को आठ का आगम हो जाया करता, तो क्रोष्ट्री आठ ए।
ngसी ngस गे ngसी ngस गी, इन चारों जगह पर आठ का आगम होगा। ठीक है, तो क्रोष्ट्री आठ गी क्रोष्ट्री आ ई हो जाएगा। आ ए गी गे है ना, गे प्रत्यय लगा रहे हैं, गी लगाने लगे हम, अंतिम में पहुंच गए। क्रोष्ट्री आ ए आठ से वृद्धि हो जाएगी, आई बन जाएगा क्रोष्ट्री आई। इको यणचि से क्रोष्ट्री में ई के या, या कर देंगे तो क्रोष्ट्रेई। इसी तरह क्रोष्ट्रीभ्याम क्रोष्ट्रीभ्यः। फिर क्रोष्ट्री क्रोष्ट्री शस ngस और ngसी, क्रोष्ट्री अस बचेगा, ngसी और ngस का गित प्रत्यय होने के कारण आण नद्या से आठ आगम होगा, क्रोष्ट्री आठ अस, आ अस का आठ से वृद्धि होकर क्रोष्ट्रियास, सा को विसर्ग कर लेंगे, क्रोष्ट्रियाह बन जाएगा। अब इसके बाद क्रोष्ट पंचमी षष्ठी दोनों हो गया, भ्याम भ्यस तो आप क्रोष्ट्री भ्याम क्रोष्ट्री भ्या कर लेंगे। ओस प्रत्यय क्रोष्ट्री ओस, ओस का स्वरवर्ण है इसलिए ई को यणचि से क्रोष्ट्री के ई को या कर लेंगे, क्रोष्ट्रियोस, सा को रुत विसर्ग कर लेंगे, क्रोष्ट्रियोह। फिर आम प्रत्यय लगाएंगे तो क्रोष्ट्री आम, क्योंकि इसकी नदी संज्ञा है ईकारांत होने के कारण इसलिए ह्रस्व नद्यापो नुट से नट, नुट आगम होगा, क्रोष्ट्री नुट आम, क्रोष्ट्री न आम, न का अणा हो जाएगा, क्रोष्ट्री णाम, क्रोष्ट्री अणाम। ठीक है, अब इसके बाद हाँ क्रोष्ट्री नाम हो गया। फिर क्रोष्ट्री गी, आठ नद्या से आठ आगम हो जाएगा, क्रोष्ट्री आ गी, और गी जो है उस गी के गे राम नद्याम निभ्या से आम हो जाएगा, क्रोष्ट्री आ आम। आठ से वृद्धि करके आ आम को आम बना लेंगे, क्रोष्ट्री आम, इको यणचि से यण होकर इको यणचि जो लगेगा तब क्या हो जाएगा, क्रोष्ट्र्याम बन जाएगा। इसके बाद क्रोष्ट्रियो क्रोष्ट्रीषु, क्रोष्ट्रीषु हो जाएगा। और अंबार्थ नद्य और ह्रस्व से संबोधन के एक वचन में ह्रस्व होकर हे क्रोष्ट्री, हे क्रोष्ट्री, जैसे हे गौरी, हे स्त्री ऐसा सब बनाया था, वैसे हे क्रोष्ट्री ह्रस्व वाला बना लेंगे, ई दीर्घ ई को ह्रस्व ई कर लेंगे। फिर हे क्रोष्ट्र्यौ, हे क्रोष्ट्र्यः, ये क्रोष्ट्री शब्द बन गया गौरीवत। लिख दिया, यहां तक पहुंच गए। अंतिम सूत्र हमने पढ़ा था ऋन्नेभ्यो ङीप, ये कहता है ऋकारांत शब्द हो या नकारा ऋकारांत शब्द हो या नकारांत शब्द हो, ऐसे शब्द को स्त्रीलिंग में ङीप होता है। ऋकारांत मतलब हृदंत, ह्रस्व ऋकारांत ही, दीर्घ ऋकारांत नहीं। ठीक, तो क्रोष्ट्री शब्द बन गया गीप होने के बाद, और वह क्रोष्ट्री गौरी की तरह बनेगा। अब अगला शब्द है भ्रू। कौन सा शब्द है? ईकारांत की सभी वेराइटी खत्म।
ठीक, उकारांत की भी खत्म हो गई, उकारांत में भी एक जबरदस्ती इकारांत बन गया था, इकारांत है ना। उकारांत शब्द था क्रोष्ट, उकारांत क्रोष्टु, ह्रस्व उ था उसके अंत में, पर वह जबरदस्ती त्रिजंतवत होने के कारण, रण्यभ्योगीप से गीप होने के कारण क्रोष्ट्री ईकारांत बन गया था। ठीक है, अब शब्द आ रहा है भ्रू। कौन सा शब्द आ रहा है? भ्रू। इसका अर्थ होता है ये वाला, ठीक है, और इसके साथ साथ स्वयंभू, ठीक है, हम्म स्वयंभू, स्वयंभू पुंवत, ये पुल्लिंग की तरह ही रूप चलेगा। स्वयंभू बनाया था, स्वयंभू स्वभू बनाया था, है ना। तो देख लेंगे, भ्रू और स्वयंभू दोनों एक साथ लेके चलते हैं, ठीक है। भ्रू और स्वयंभू एक साथ लेके चले। शब्द कौन सा है? एक शब्द है, सफेद कलर से लिखते हैं, ये बार बार लाल हो जा रहा है अपने आप, इधर लाल रहे या फिर गोल्ड, ठीक है। एक शब्द कौन सा? ए, एक शब्द है भ्रू और दूसरा शब्द कौन सा है? स्वयंभू। दोनों में एक विशेषता दिखाई पड़ रही होगी, समानता। दोनों में जो समानता दिखाई पड़ रही है वह समानता क्या है? वह समानता है कि दोनों शब्द उकारांत हैं और दोनों शब्द स्त्रीलिंग हैं, एक ही है समानता, ठीक है। इतनी बात स्पष्ट है। तो स्वयंभू में कई नियम लगेंगे, बहुत सारे नियम लगेंगे, इसलिए इसको भ्रू के से थोड़ा सा अलग बताया गया, क्योंकि स्वयंभू में आपको अपने बौद्धिक व्यायाम करना पड़ेगा, आपको न भू सुधियो इत्यादि याद करना पड़ेगा, ओ सुपी को याद करना पड़ेगा, ठीक है। तो पर चलते हैं एक साथ। तो शब्द क्या है? भ्रू और स्वयंभू, ठीक है। अब भ्रू और स्वयंभू शब्द में पहले जब सु प्रत्यय लगाएंगे तो सु लगाने पर सीधे के सीधे सु का स बचेगा और स के जगह पे स से रू से रू हो जाएगा, रू का र बचेगा और र के स्थान पर खरवसाने और विसर्जनीय से विसर्ग हो जाएगा, भ्रूह स्वयंभू। ये बना लेंगे प्रथमा विभक्ति के एक वचन में, भ्रूह भी बन जाएगा, स्वयंभू भी बन जाएगा, ठीक। अब इसके बाद औ प्रत्यय लगाया, ये औ जो है ना, औ, और यहां भी औ, ठीक है। अब यहां पर क्या होता है, स्वयंभू जो शब्द है, स्वयंभू और भ्रू, भ्रू तो अचिष्णु धातु भ्रुवाम यवोरी अंगौ, प्रत्यय का पहला वर्ण अच हो तो स्नु का, धातु का और भ्रू का ई उ होने पर उसके स्थान पर ई अंग उ अंग हो जाता है। तो यहाँ भ्रू का उ दिखाई पड़ रहा है, यहाँ धातु का उ दिखाई पड़ रहा है स्वयंभू में, है ना। तो प्रत्यय का पहला वर्ण अच होने पर स्नु का, धातु का और भ्रू का ई उ हो तो उसको इयंग उअंग हो जाया करता है। इतनी बात हमने जानी थी कि सूत्र में अचिष्णु धातु भ्रुवाम विभोर इयंग उअंग में, ठीक है। अब यहां पर यहां पर क्या है, जब इसमें तो और कोई आपत्ति नहीं है, इसमें तो और कोई आपत्ति और कोई नया नियम नहीं लगना है, है कि नहीं। परंतु परंतु ये बात ध्यान दीजिएगा, यहां पर आ, दिक्कत कहां आएगी, स्वयंभू में। स्वयंभू में सबसे पहले क्या नियम लगा, सबसे पहले स्वयंभू में नियम लगने लगा कौन सा, क्योंकि उकारांत है, है ना। आपको एक नियम याद आ रहा होगा, ओह सुपी, ठीक। सबसे पहले तो सबसे पहले प्रथम पुरुष वर्ण लग रहा था, है ना, उसको दीर्घाजसिच ने रोक दिया क्योंकि दीर्घ वर्ण है। और उसके बाद लगने लगा अचिष्णु धातु भ्रुवाम विभोर यंग वंगौ, यंग वंग करने लगा। इसमें तो कोई आपत्ति नहीं, पर यहां पर थोड़ा लगने लगा, तब तक ओह सुपी, ओह सुपी सूत्र आपको याद आ रहा होगा, याद आ रहा है ऐसा निकाल लीजिएगा इस सूत्र को। इस सूत्र की वृत्ति में क्या लिखा था, धात्ववयव संयोग पूर्वो न भवति या उवर्णः, ऐसा कुछ लिख के आया था ना, धन औ। ये देखिए, ये उवर्ण दिखाई पड़ रहा है, उवर्ण दिख रहा है, इस धातु का अवयव भी है। उवर्णांत जो धातु है उस धातु में कोई संयोग नहीं है, भ में भ और उ द्वितीय वर्ण है, कोई संयोग नहीं। ऐसा धातु जिसके अंत में है, ऐसे उकारांत अंग की स्थान पर यण हो जाता है, अजादि प्रत्यय पर में हो तो। यण करने के लिए यण करने के लिए नियम लगने लगा, लगने लगा ना, तभी तभी क्या हुआ, ये ध्यान दीजिएगा, जब यण करने के लिए नियम लगने लगा तो एक कौन सा नियम है? न भूसुधियो, न भूसुधियो। वो क्या कहा था? एतयोः अचि सुपि यण न भवति। एतयोः यानी भू अगर अंत में दिखाई पड़ रहा हो या सुधि शब्द हो तो उसके बाद अचि सुपि यण न। ठीक, पहले तो ओ सुपी लगने लगा, फिर न भूसुधियो ने रोक लिया, यानी यण का निषेध हो गया। यण का निषेध हो गया तो फिर वो फिर से प्राप्त हो जाएगा अचिष्णु धातु भ्रुवाम युवोर यंग वंगो, तो वह भी ऊ के स्थान पर उवंग कर देगा। अब देखिए स्वभू में जो ऊ है, भ्रू में जो ऊ है, यहां देख लीजिए मैं अलग लिख दे रहा हूं, भ्रू में भ्र हलंत हो गया और फिर उसके बाद ऊ के स्थान पर आ गया क्या? उवंग, और फिर औ, प्रत्यय कौन सा है? औ। फिर यहां भी वैसे स्वयं भ हलंत हो गया और ऊ के स्थान पर आ गया क्या? ऊ के स्थान पर आ गया उवंग और फिर औ। ठीक है, उवंग में गा की हलंतम से संज्ञा तस्य लोप से लोप, यहां भी वही स्थिति, आ की उपदेश जनुनासिक से संज्ञा तस्य लोप से लोप, यहां भी वही बात है, आ की उपदेश जनुनासिक से संज्ञा और तस्य लोप से लोप। अब देखिए ये जो ऊ की मात्रा इस भ में चढ़ा दे, ये ऊ की मात्रा इस भ में चढ़ा दे तो भ्रू को भ्रुव और स्वयंभू को स्वयं भुव करने में किसी को कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए, है कि नहीं? स्वयंभू को, अब ये बात ध्यान रखिएगा कि स्वयंभू शब्द में यदि तुरंत बाद में यदि तुरंत बाद में प्रत्यय का पहला वर्ण सर्वर्ण दिखाई पड़ रहा है, तुरंत बाद में लगे हुए प्रत्यय का पहला वर्ण सर्वर्ण दिखाई पड़ रहा है, तब तो आपको क्या करना है? स्वयंभू में अगर प्रत्यय का पहला वर्ण प्रत्यय का पहला वर्ण सर्वर्ण दिखाई पड़ना है तो आपको अचिष्णु धातु वो सुपी लगने लगेगा यद्यपि, लेकिन उसको न भूशुद्धियों से रोक दिया जाएगा और अचिष्णु धातु भ्रुवाम युवोर यंग वंगो से यंग वंग हो जाएगा। ठीक है, इतनी बात स्पष्ट है। तो अब यहां इससे पहले देखिएगा तो हम्म तो स्वयं भुवौ बन गया और भ्रुवौ बन गया, ये बन गया। तो अब प्रत्यय का पहला वर्ण स्वर वर्ण होने पर ये उ के स्थान पर उवंग आएगा, यानी ऐसा बन जाएगा। ठीक, और यहां भी प्रत्यय का पहला वर्ण स्वर वर्ण होने पर उवंग आएगा, उ जुड़ेगा, ऐसा स्वयंभुव बन जाएगा। ठीक, ये अब बार बार नहीं लिखाएं।
जस जोड़िए, स्वयंभू जस, स्वयंभू अस, स्वयंभुवस, साकुरुत विसर्ग करिएगा, स्वयंभुवः बन जाएगा। इसी तरह भ्रू जस, भ्रू अस, भ्रुव अस, भ्रुवस, सा को विसर्ग कर लीजिएगा, भ्रुवः बन जाएगा। ठीक है, भ्रुवः स्वयंभुवः। ठीक है, अब इसके बाद अम, अमी पूर्वा की नहीं चलेगी। अचिष्णु धातु भ्रुवाम यबोर यंग वंगो से जब वंग कर देंगे तो भ्रुवम, और यहां पर स्वयंभुवम। ठीक, आउट लगाकर स्वयंभुवौ भ्रुवौ भ्रुवौ स्वयंभुवौ उवंग आदेश कर लेंगे। ठीक है, अचिष्णु धातु भ्रुवाम केवल करना है। शस लगाएंगे तो भ्रुवः स्वयंभुवः, यहां भी शस में भी प्रथम पुरुष वर्ण नहीं लगेगा, सीधे उवंग हो जाएगा। अच्छी, प्रत्यय का पहला वर्ण स्वरवर्ण है इसलिए। टा जुड़ेगा, टा में भी आ बचता है तो भ्रू टा भ्रू आ भ्रुवा, भ्रू का भ्रुवा हो जाएगा। इसी तरह स्वयं भुवा हो जाएगा। अच्छा, ये जो स्वयंभू शब्द है ना, स्वयंभू शब्द जो है यह क्या लिखा, पुंवत, स्वयंभू पुंवद। स्वयंभू शब्द जो है ना पुल्लिंग शब्द के तरह चलेगा। ऐसा क्यों कह दिया? उकारांत है, दीर्घ ईकारांत दीर्घ उकारांत स्त्रीलिंग शब्द यदि है तब तो उसकी नदी संज्ञा हो जानी चाहिए थी, है कि नहीं? पर यहां सभी दीर्घ इकारांत सभी दीर्घ उकारांत शब्द की नदी संज्ञा की बात नहीं कह रहे हैं। जो नित्य स्त्रीलिंग में ही प्रयुक्त होते हो ऐसे शब्द की स्त्रीलिंग में नदी संज्ञा होती है, जिसका केवल स्त्रीलिंग में ही प्रयोग होता हो। तो स्वयंभू शब्द जो है भले ही उकारांत है पर उसका पुल्लिंग में भी प्रयोग होता है, इसलिए इसकी नदी संज्ञा नहीं होगी, है ना। स्वयंभू शब्द की नदी संज्ञा नहीं होगी क्योंकि यह नित्य स्त्रीलिंग शब्द नहीं है, पर भ्रू की नदी संज्ञा होगी क्योंकि यह नित्य स्त्रीलिंग शब्द है, इसका स्त्रीलिंग में ही प्रयोग होता है। तो यही चतुर्थी एक वचन से भ्याम भी तो भ्रूभ्याम भ्रू भी हो जाएगा, स्वयंभूभ्याम स्वयंभू भी हो जाएगा। पर ञ प्रत्यय जब लगेगा तो ञ प्रत्यय से ही ए बचने पर ही अंतर आना शुरू हो जाएगा, अंतर आना शुरू हो जाएगा। क्यों, क्या अंतर दिखाई पड़ेगा? यहां नदी संज्ञा नहीं है क्योंकि भले ही इसका भी स्त्रीलिंग में प्रयोग कर रहे हैं आप, पर यह नित्य स्त्रीलिंग शब्द नहीं है, इसलिए इसकी नदी संज्ञा नहीं है। ठीक, जो शब्द नित्य स्त्रीलिंग होता है उसकी ही नदी संज्ञा होती है। ठीक है, तो अब आप कहें कि क्रोष्टु शब्द भी नित्य स्त्रीलिंग नहीं था, सभी लिंगों में था, पर हम क्रोष्टु शब्द की थोड़े ना बात कर रहे हैं। जब क्रोष्टु क्रोष्ट्री बन गया और फिर उसके बाद गीप लगने के बाद क्रोष्ट्री बन गया, तो अब इस क्रोष्ट्री को आप पुल्लिंग में प्रयोग नहीं कर सकते, परिवर्तित हो गया ना। क्रोष्टु शब्द पुल्लिंग वाला अलग है, क्रोष्ट्री शब्द स्त्रीलिंग वाला अलग है, है ना। स्वरूपगत बहुत भेद है, पर स्वयंभू उसी तरह पुल्लिंग में भी है, स्वयंभू उसी तरह स्त्रीलिंग में भी है। तो यह नित्य स्त्रीलिंग शब्द नहीं माना जाएगा, है कि नहीं? स्पष्ट है। विशेषण के अनुसार इसका लिंग होता है, नहीं विशेष्य के अनुसार इसका लिंग होता है। यदि विशेष्य कोई नपुंसक लिंग वस्तु हो, है ना, यदि विशेष्य कोई नपुंसक लिंग हो तो स्वयंभू शब्द नपुंसक लिंग हो जाएगा, और ह्रस्व नपुंसके प्रातिपदिकस्य से स्वयंभू ह्रस्व ह्रस्वांत प्रयोग होगा, है ना। तो यह विशेष्य के अनुसार इसका लिंग चलता है। स्वयं जो उत्पन्न हो जाता वह स्वयंभू है। आपको स्त्री अगर स्वयं उत्पन्न हो गई हो तो स्वयंभू, ठीक, ये तात्पर्य है। तो अब स्वयंभू गे, ठीक, तो यहां गे का बचा ए, यहां भी गे का बचा ए, पर इस भ्रू की नदी संज्ञा है। भ्रू की क्या है? नदी संज्ञा है कि नहीं? भ्रू की नदी संज्ञा है, पर अच्छा आपने एक बात और ध्यान दिया होगा, ने यंग वंग स्थानावस्त्री, ने यंग वंग स्थानावस्त्री नियम पढ़ा था कि ऐसे कोई भी ऐसे कोई भी ईकारांत उकारांत शब्द जिनके ई उ के स्थान पर इयंग या उअंग हो सकता है उनकी नदी संज्ञा नहीं होती, ऐसा निषेध हो गया था। परंतु ङिति ह्रस्वश्च और वामी ये दो नियम लगते हैं। ये दोनों नियम क्या कहते हैं कि इतने प्रत्यय लगे हुए हों, कौन से? गे, ngसी, ngस, फिर उसके बाद गी और फिर आम। ये पांच प्रत्यय यदि लगे हुए हों तो जिसकी नदी संज्ञा का निषेध हुआ उसकी नदी संज्ञा हो जाएगी। ने यंग वंग स्थानावस्त्री सूत्र से जिसकी नदी संज्ञा का निषेध हुआ है, यानी भ्रू की नदी संज्ञा का निषेध हुआ है, तो उसकी नदी संज्ञा विकल्प से होगी, होगी तो पर विकल्प से होगी। ये पिछले व्याख्यान में विस्तृत चर्चा की है। पहले तो यूस्ट्राख्यो नदी ने कहा कि इसकी नदी संज्ञा होगी क्योंकि ऊकारांत स्त्रीलिंग है, परंतु नेयंग वंग स्थानावस्त्री ने कहा कि ई उ अंत में आए आए और स्त्रीलिंग हो इसलिए हम नदी संज्ञा नहीं मान लेंगे। ऐसा शब्द जिसके अंत में ई उ आने वाले इस ई उ के स्थान पर इयंग उअंग हो सकता है उसकी नदी संज्ञा नहीं होती, ऐसा नेयंग वंग स्थाना ने कह दिया।
परंतु उसी के तुरंत बाद आया वामी। वामी ने कहा कि भाई जिसकी नेयंग स्थानावस्त्री से नदी संज्ञा का निषेध हुआ है उसका आम प्रत्यय लगे रहने पर विकल्प से हो जाती है नदी संज्ञा। और ङिति ह्रस्वश्च ने कहा कि ङित प्रत्यय लगे रहने पर उसकी भी और ह्रस्व इकारांत स्त्रीलिंग ह्रस्व उकारांत स्त्रीलिंग की भी नदी संज्ञा हो जाया करती ङित प्रत्यय रहने पर। ठीक है, तो इसलिए मति शब्द का विकल्प से दो रूप बना था ङित प्रत्ययों में, धेनु शब्द का विकल्प से दो रूप बना था ङित प्रत्ययों में। ठीक है, यहां पांचों में दो रूप बनेगा क्योंकि वामी भी है। ठीक, तो अब नदी संज्ञा इसकी विकल्प से है तो इसका दो तरह का रूप मिलेगा। ठीक, इन पांच प्रत्ययों के लगने पर भ्रू शब्द का दो तरह का रूप मिलेगा और स्वयंभू शब्द का एक ही तरह का रूप मिलेगा, खाली इतने अंतर है, बाकी पूरी समानता है। ठीक है, भ्रू शब्द के रूप में केवल भ्रू शब्द के रूप में केवल क्या मिलेगा? ये, ये दो रूप मिलेंगे, नदी संज्ञा भी और नदी संज्ञा का अभाव भी। तो जब नदी संज्ञा नहीं होगी तो आण नद्या से नदी का आठ आगम नहीं होगा। जब नदी संज्ञा नहीं होगी तो भी भ्रू के बाद प्रत्यय का पहला वर्ण स्वरवर्ण है तो भ्रू बन जाएगा भ्रुव, उवंग हो जाएगा, भ्रुव ए भ्रुवे बन जाएगा। जब नदी संज्ञा नहीं होगी तब भ्रुवे बन जाएगा। इसी तरह स्वयं भुवे बन जाएगा, स्वयं भुवे नमस्कृत्य ऐसा प्रयोग मिलता है, तो स्वयं भुवे बन जाएगा। यहां तो नदी संज्ञा बिल्कुल ही नहीं है, यहां विकल्प से हो सकती है। जब विकल्प से नदी संज्ञा होगी तो आण नद्या सूत्र से आठ आगम हो जाएगा प्रत्यय को, आठ आगम होगा, आठश्च से आ और ए में वृद्धि हो जाएगी तो यह प्रत्यय आ ए बन जाएगा आई, तो भ्रुवई वाला भी रूप मिलेगा। अचिष्णु धातु भ्रुवाम विभोर यंग से फिर उवंग होकर भ्रुवई और भ्रुवे ये दो रूप मिलता है, भ्रुवई भ्रुवे। जब नदी संज्ञा होगी तो आठ नद्या से आठ आगम होगा, वृद्धि हो जाएगी। जब नदी संज्ञा नहीं होगी तो आठ आगम नहीं होगा, वृद्धि भी नहीं हो पाएगी। स्पष्ट है अंतर? यहां तो बिल्कुल से नदी संज्ञा नहीं तो इसे एक के रूप। अब इसके बाद भ्रूभ्याम भ्रूभि भ्रूभ्या, ये तो कोई आपत्ति नहीं है, व्यंजन प्रत्यय का पहला वर्ण है तो कोई दिक्कत नहीं। इसी तरह स्वयंभूभ्याम स्वयंभूभ्या, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। स्पष्ट है। फिर अब आ ङसी और ङस प्रत्यय लगा, यदि कौन सा प्रत्यय लगा? ङसी और ङस प्रत्यय लगा, बचा अस। यहां भी ङसी और ङस प्रत्यय लगा, बचा क्या? अस। यहां तो नदी संज्ञा है नहीं, तो ये खाली बस अचिष्णु धातु भ्रुवाम विभोर यंगों से उवंग कर दीजिए, स्वयं भुवस स्वयं भुवः बन जाएगा। ठीक, स्वयं भुव उवंग करेंगे, अस जोड़ेंगे स्वयं भुवस, सा को रुत विसर्ग कर लेंगे, स्वयं भुवः बन जाए बन जाएगा। परंतु यदि ये तो समझ रहे हैं आप, परंतु यदि क्या होगा, स्वयंभुवः में इधर देखेंगे, इधर यदि भ्रू शब्द को हम देखते हैं तो भ्रू शब्द में क्या होता है, नदी संज्ञा विकल्प से होती है, नदी संज्ञा विकल्प से होती है। तो जब नदी संज्ञा होगी तो कुछ अलग बनेगा, नदी संज्ञा नहीं होगी तो उवंग आदेश करके भ्रुवस सीधे बना लीजिए, भ्रुवस साकोरुत्व विसर्ग कर लीजिए, भ्रुवः बन जाएगा। परंतु जब नदी संज्ञा होगी तो आठ आगम होगा आण नद्या से, आठ आगम होगा प्रत्यय को आठ अस आ अस आस बन जाएगा, भ्रुव आस भ्रुवास भ्रुवाह रूप बनेगा। ठीक है, भ्रुवः भी बनेगा और भ्रुवाह भी बनेगा, दोनों रूप बनेगा ना, भ्रुवः भ्रुवाह, स्पष्ट है। इसी तरह गसी गस हो गया, बारी आ गई किसकी, ओस की, भ्याम भ्यस तो बना ही लेंगे ओस, इधर भी ओस, ठीक। तो स्वयं भुवोस स्वयं भुवो बन जाएगा, स्वयंभुव उवंग आदेश करेंगे ही, प्रत्यय का पहला वर्ण स्वर वर्ण है, यहां भी उवंग आदेश करेंगे ही, प्रत्यय का पहला वर्ण स्वर वर्ण है, तो भ्रुवोह एक ही रूप बनेगा ना, क्योंकि यहां पर नदी संज्ञा नहीं है। ओस प्रत्यय में भला नदी संज्ञा कहाँ होगी, पांचवें प्रत्ययों में नदी संज्ञा होती है। अब ओस के बाद बारी आई किसकी, प्रत्यय की, कौन से प्रत्यय की, आम की। इधर है, इधर भी कौन सा प्रत्यय लगेगा, आम, ठीक। तो भ्रू आम स्वयंभू आम, भ्रू आम में वामी सूत्र से इसकी विकल्प से नदी संज्ञा हो जाएगी, पर इसकी नदी संज्ञा नहीं होगी, ठीक। तो क्योंकि इसकी तो नदी संज्ञा प्राप्त ही नहीं है, किसी भी तरह नहीं प्राप्त है, नित्य स्त्रीलिंग शब्द होना चाहिए, ठीक। तो स्वयंभू आम, यहां तो खाली खाल क्या होगा, उवंग आदेश हो जाएगा, स्वयंभुवाम एक रूप बन जाएगा स्पष्टतः। पर यहां जब नदी संज्ञा होगी तो अलग रूप, नदी संज्ञा नहीं होगी तो अलग रूप। जब नदी संज्ञा नहीं होगी तो भ्रुवाम, ह्रस्व नद्यापोनुट तो लगेगा नहीं, क्योंकि जब नदी संज्ञा नहीं होगी तो यहाँ ना तो नदी है, ना तो ह्रस्व है, ना तो आप है, तो ह्रस्व नद्यापोनुट नहीं लग पाएगा। तो भ्रू आम वैसे रहेगा, भ्रू आम रहेगा, प्रत्यय का पहला वर्ण स्वर वर्ण मिल जाएगा तो भ्रुवा बन जाएगा, उवंग होकर भ्रुवाम। परंतु जब नदी संज्ञा होगी तो ह्रस्व नद्यापोनुट भी लग जाएगा, जब नदी संज्ञा होगी तो ह्रस्व नद्यापोनुट लग जाएगा और आम प्रत्यय नाम प्रत्यय बन जाएगा। और भ्रू में र है, र है इस कारण से ना कोणा भी हो जाएगा तो भ्रूणाम ऐसा भी रूप मिलेगा। भ्रूणाम और भ्रुवाम ये दो रूप भ्रू शब्द में षष्ठी बहुवचन में मिले। खाली ये पांच जगह पर वैकल्पिक रूप मिलने के कारण अंतर है, एक रूप तो समान है सभी जगह, स्वयंभू में भी और भ्रू में भी, दोनों में एक रूप तो समान है सभी विभक्तियों में, अंतर खाली एक रूप में मिला नदी संज्ञा विकल्प से होने के कारण, ठीक है।
अब फिर इसके बाद यहां पांचवा रूप जो अंतर पड़ रहा है वो भी देख लेते हैं। पांचवें रूप में अंतर क्या पड़ रहा है, भ्रू के बाद ये तो लाल पीला लिखने लगा, भ्रू के बाद प्रत्यय कौन सा लगा, ङी, ठीक है, ङी प्रत्यय लगा। और ङी प्रत्यय लगने के बाद हम्म ङी में से बचा क्या, ई, भ्रू ई। तनी इधर चलो, हाँ, नदी संज्ञा इसकी गिनती ह्रस्व से विकल्प से होगी, विकल्प से नदी संज्ञा होगी। जब नदी संज्ञा नहीं होगी तो भ्रुवी रूप बन जाएगा, उवंग आदेश होकर भ्रुव ई भ्रुवी बन जाएगा। और जब नदी संज्ञा हो जाएगी तो आठ आगम भी होगा, आठ आगम आ, और ये राम नद्याम निभ्य से इस ङी के स्थान पर आम भी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, आम। आ आम जुड़कर बन जाएगा खाली आम, भ्रू आम बन जाएगा भ्रुवाम। तो भ्रुवाम भ्रुवी ये दो रूप मिलेगा कब, गी प्रत्यय लगे रहने पर। यहां तो खाली यहां स्वयं भू गी, गी में से बचा ई, अचिष्णु धातु भ्रुवाम से ये उवंग कर दिया स्वयं भुवी, स्वयं भुवी बन गया। फिर स्वयं भुवो स्वयंभूषु स्वयंभुवो स्वयंभूषु बन जाएगा। और वहां क्या बनेगा, ये इधर भ्रुवो भ्रूषु भ्रुवो भ्रूषु बना लेंगे, कोई दिक्कत नहीं ना। संबोधन के एक वचन का रूप भी यदि आपको देखना है तो स्वयंभू और भ्रू, ठीक है। संबोधन के एक वचन में भी तो नदी संज्ञा नहीं होगी ना, नदी संज्ञा नहीं होगी इसलिए अंबार्थ नद्य और ह्रस्वा से ह्रस्व नहीं हो पाएगा, और ह्रस्व नहीं हो पाएगा तो एक ह्रस्वा संबुद्धे से संबोधन के एक वचन का लुप्त भी लोप भी नहीं हो पाएगा। तो उत्साह को विसर्ग कर लीजिएगा, हे स्वयंभू हे भ्रू, ये दो रूप वहां भी बन जाएगा, मतलब यही रूप इस तरह से बन जाएगा वहां भी। आगे चले, आगे अब इधर से देखिएगा, भ्रूह श्रीवत हो गया, भ्रू शब्द स्त्री की तरह है, ये तो समझ गए, स्त्री में जो जो नियम लगे थे वही नियम लगे। स्त्री में ई था इसलिए इयंग हो रहा था, या ऊ है इसलिए उवंग हो रहा है, बस खाली इतना अंतर है, है ना। तो स्वयंभू पुंवत यानी पुल्लिंग शब्द जैसा स्वयंभू था वैसे यहां भी बन जाएगा, क्योंकि नदी संज्ञा होगी नहीं इसलिए आठ आगम होगा नहीं, तो बाकी जो नियम लग रहे थे वही सारे नियम लग के हो जाएगा। अब न षट सहस्रादिभ्यः, न षट सहस्रादिभ्यः, इस सूत्र से पहले आप देखेंगे इस सूत्र से पहले देखेंगे तो आपको अभी दो सूत्र दिखाई पड़ रहा है। दो सूत्र कौन कौन सा? एक टाप प्रत्यय करने वाला अदादत टाप की टाबृचि, टाबृचि है, हाँ टाबृचि भी नौ नंबर पे आता है, हाँ टाबृचि, उस सूत्र से टाप की अनुवृत्ति आ रही है और रन्नेभ्यो ङीप सूत्र से ङीप की अनुवृत्ति आ रही है। ठीक, टाबृचि से टाप की अनुवृत्ति आ रही है और रन्नेभ्यो ङीप से ङीप की अनुवृत्ति आ रही है। डीप हो गया था, ङीप है। ठीक है, कुछ लोग डीप प्रत्यय करने लग जाते हैं, गुरुजी डीप डीन डीस में मुझे अंतर नहीं पता है, बता दीजिए, ऐसे एक व्यक्ति ने मुझसे कहा। तो मैं कहा पहली बात डीप डीस डीन नहीं है, ङीप ङीस ङीन है। ठीक, तो वो ङीप प्रत्यय, टाप और ङीप ये दो प्रत्यय न नहीं हो पाता। कब? जिनकी षट संज्ञा हुई है, किनकी? जिनकी षट संज्ञा हुई है, ऐसे शब्दों के बाद टाप प्रत्यय या ङीप प्रत्यय नहीं होता। और जो स्वश्री इत्यादि शब्द हैं उन शब्दों के बाद भी ङीप और टाप प्रत्यय नहीं होता। ये ङीप और टाप प्रत्यय का निषेध करने के लिए यह सूत्र बना। ठीक है, ङीप और टाप प्रत्यय का निषेध करने के लिए यह सूत्र बना है, ङीप टापौ न स्तः। अच्छा, स्वस्रादिभ्यः कौन है, स्वश्री इत्यादि शब्द कौन से हैं? तो यह श्लोक दे दिया है, स्वसा तिस्रश्चतस्रश्च ननांदा दुहिता तथा याता मातेति सप्तैते सस्रादय उदाहृताः। क्या कह दिया कि स्वसा तिस्रः चतस्रः, देखिए सीधे श्लोक में दे दिया। अच्छा, मूल मूल शब्द मैं लिख दे रहा हूं, यहां प्रथमा विभक्ति का रूप लिखा हुआ है। मूल मूल शब्द मैं लिख दूं, वो सात शब्द हैं। एक शब्द हो गया स्वश्री, दूसरा शब्द है तीसरी, तीसरा शब्द है चतस्री, और फिर इसके बाद चौथा शब्द है ननांद्री, ननांद्री जिसका अर्थ ननद होता है, ठीक, ननांद्री। फिर पांचवा शब्द है दुहित्री, जिसका अर्थ क्या होता है? बिटिया, है ना, ठीक है, बेटी। और फिर उसके बाद यात्री, फिर उसके बाद मातृ।
मतलब लगभग सबका पता है। सस्री मतलब, अब देखिए ये सभी शब्द ऐसे हैं जो ऋकारांत हैं। ऋकारांत शब्दों को यदि स्त्रीलिंग में ले जाना है, ऋकारांत शब्दों को यदि स्त्रीलिंग में प्रयुक्त करना है तो ऋन्नेभ्यो ङीप, ऋन्नेभ्यो ङीप, वो ऋकारांत शब्दों के बाद ङीप लग जाता, तो ये स्वश्री ना रहता स्वश्री हो जाता, ङीप का ई लगकर। ये तीसरी ना रहकर तीसरी हो जाता, चतस्री हो जाता है ना। फिर इसी तरह ननांद्री हो जाता, ङीप होता तो ठीक, क्योंकि ऋन्नेभ्यो ङीप लग सकता था। इसी तरह दुहित्री मतलब ङीप का ई जुड़ जाता, ई को यणचि से री को र हो जाता, बस इतना ही। तो ये इतने शब्द ऋकारांत तो हैं, पर ऋन्नेभ्यो ङीप से ङीप नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि न षट सस्रादिभ्यः, स्वश्री इत्यादि शब्दों से ङीप और टाप नहीं होते, तो सीधे सीधे वैसा शब्द बचा रह जाता है। ठीक, इसलिए मातृ शब्द ऋकारांत था, फिर भी उसमें ङीप टाप प्रत्यय नहीं लगा। ठीक, अभी मातृ शब्द इत्यादि, मातृ शब्द की रूप सिद्धि की है ना हमने, मातृ शब्द की रूप सिद्धि नहीं की है ना, तीसरी और चतस्री का केवल किया है। यह देखिए स्वसा, ये प्रथमा, ये एक वच, एक वचन में प्रयोग हो सकता है, इसलिए इसका एक वचन में प्रयोग किया। तीसरा और चतस्रा तो हम सिद्ध कर चुके हैं, ठीक, तीसरा और चतस्रा सिद्ध कर चुके हैं, लेकिन यहाँ थोड़ा सा, वैसे गीता प्रेस की पुस्तक में मिसप्रिंट नहीं होता, पर यहाँ थोड़ा सा मिसप्रिंट है, हल्का सा, चतस्त्रश्च हो गया, चतस्त्रस, चतस्त्र त्र लिख गया है, वो त्र नहीं है, ये क्या है, सा है, इसी में नीचे र है, स्र है, चतस्र। ठीक, तो चतस्रश्च, तो तीसरा और चतस्रा ये सिद्ध किया था हमने जस प्रत्यय लगा करके, ठीक है, किया था ना। ननांदा दुहिता, ननांद्र शब्द, दुहित्र शब्द, ठीक है, ये इन सब में भी क्या नहीं होता है, ये स्वश्री इत्यादि छह शब्द हैं जिनमें ङीप और टाप नहीं होते, ङीप और टाप नहीं होते। ठीक है, चलेगा। चलिए अभी इन सभी शब्दों की सिद्धि हम दिखा देते हैं। ठीक है, तो सभी शब्दों की देख दिखा दें। हम्म ये सातों शब्द लिखा ही है यहाँ, तो आ, मतलब इनको, और फिर षट, कुछ एक विशेष बात पर रही, षट, षट संज्ञा किसकी होती है, याद है किसकी षट संज्ञा होती है? षट संज्ञा के बारे में चर्चा की थी हमने, दो प्रकार की संख्याओं का के बारे में, एक शकारांत संख्या हो, एक नकारांत संख्या हो, षणांता षट और डति च। ठीक, डति प्रत्यय लगकर बना हुआ जो शब्द है कति, उसकी भी षट संज्ञा है। और शकारांत नकारांत जो संख्याएं हैं, यानी जैसे शस एक संख्या है, शकारांत है, ठीक। फिर इसके बाद इसी तरह पंचन, सप्तन, अष्टन, नवन, दशन इत्यादि शब्द है, नकारांत है, है कि नहीं? तो चलिए शस में कौन सा प्रत्यय हो रहा है वो छोड़ दीजिए, पर पंचन इत्यादि नकारांत होने के कारण ऋण्यभ्यो ङीप से ङीप हो रहा था कि नहीं? पंचनी रूप बनने लग जाता, बनने लग जाता ना, तो ङीप होकर पंचनी ऐसा कुछ रूप बनता, अन, अन वो लोपोना इत्यादि अन का लोप भी होता, ठीक, अन के आ का लोप होता है। तो आ, फिर ये ये विशेष काम होता कि नहीं? गीप प्रत्यय हो सकता था कि नहीं हो सकता था? आप कहेंगे बिल्कुल हो सकता, पर ना षट सहस्रादिभ्यः से इस पंचन इत्यादि में गीप प्रत्यय का निषेध कर दिया, वैसे का वैसा ही रहता है। इसलिए आप देख पा रहे होंगे कि पंच शब्द तीनों लिंगों में पंच पंच, षट शब्द तीनों लिंगों में षट षट षट, सप्त शब्द तीनों लिंगों में सप्त सप्त सप्त, ऐसे ही रहता है। क्यों? क्योंकि ङीप टाप इत्यादि विशेष प्रत्यय अलग नहीं लगते, ठीक है। और षट संज्ञा होने के कारण जस और शस प्रत्ययों का लुक हो जाया करता है, षड्भ्यो लुक, ठीक है। इतनी बात स्पष्ट है, स्पष्ट है ना? तो अब बचे हुए शब्दों को देख लेते हैं। उन बचे हुए शब्दों में एक शब्द है स्वश्री, ठीक। तीसरी और चतस्री हम सिद्ध कर चुके हैं, ठीक। तीसरी और चतस्री एक साथ सिद्ध कर चुके हैं। तीसरी जस तीसरी सस में हमने क्या कर लिया था? तीसरी जस और तीसरी शस में हमने क्या री को अची र रिता, अची र रिता, इस सूत्र से तीसरी में जो री है उसके स्थान पर र कर दिया था। प्रत्यय का पहला वर्ण अच हो तो र, र हो जाता, तीसरस तीसरा बन गया था। इसी तरह तीसरी नाम तीसरी नाम एक ह्रस्व वाला बना था, क्योंकि न तीसरी चतस्री से दीर्घ होने का निषेध हो गया था। फिर तीसरी भी तीसरीभ्या तीसरीभ्या ये तीनों बन ही गया था। और तीसरीषु भी भ्या भ्या और सु, इसमें तो कोई ये नहीं, तीसरीषु तीसरी भी तीसरीभ्या तीसरीभ्या तीसरीषु, है ना। चतस्री भी चतस्रीभ्या चतस्रीभ्या चतस्रीषु। खाली आम प्रत्यय में जश और शस प्रत्यय में प्रत्यय का पहला वर्ण सर्वर्ण होने पर अचिररिता लग सकता था। दो जगह अचिररिता लग जाएगा, तीसरा तीसरा चतस्रा चतस्रा। और आम प्रत्यय में तीसरी नाम चतस्री नाम ह्रस्व वाला बनेगा, नाम से होने वाले दीर्घ का निषेध हो जाता है न तीसरी चतस्री से। तो ये दो शब्द हो गया था, खत्म हो गया था ना। अब यहां जो है ना बचे हुए शब्द कौन कौन से हैं? एक है स्वस्त्री, एक है ननांद्री, एक है दुहित्री, ठीक, एक है यात्री, एक है मातृ।
ठीक, ये इतने शब्द हैं जिन शब्दों की सिद्धि हमें जाननी है। ठीक है, इनमें से अब जरा इनमें से भी आपको बता दूं, तृतीया विभक्ति से आगे के रूप सबके, तृतीया विभक्ति से आगे के बाकी सभी रूप, सभी शब्दों के, पितृ शब्द के रूप हम पढ़ चुके हैं, क्रोष्ट शब्द के रूप पढ़ चुके हैं, उसी के तरह रहेंगे। प्रथमा और द्वितीया विभक्ति में ही अंतर है, प्रथमा और द्वितीया विभक्ति में ही अंतर है, बाकी पुल्लिंग में और स्त्रीलिंग में ऋकारांत शब्द में कोई अंतर नहीं है प्रक्रिया का। ठीक है, तो अब इसमें भी ये इतने जो शब्द दिखाई पड़ रहे हैं, इनमें भी आपने ध्यान हो तो एक सूत्र पढ़ा होगा, कौन सा सूत्र? अपत्रिंत्रित सस्रिन अपत्रि, ध्यान है? कौन कौन से शब्द उसमें से थे उस सूत्र में, इनमें से कौन कौन से शब्द थे देख लीजिए। अपत्रिंत्रित सस्री नप्त्री, इसमें और कोई ननांद्री है क्या उसमें? नहीं है। द्वित्र शब्द क्या है उसमें? नहीं है। यात्री है क्या? नहीं है। मातृ शब्द भी उसमें नहीं है। ठीक, तो यानी कि ननांद्री, दुहित्री, यात्री और मातृ ये चारों एक तरह के बनेंगे और सस्र शब्द एक तरह का बनेगा। तो हम दुह्य शब्द लेके चलते हैं, ठीक है, बाकी सब बना लीजिएगा। जैसे मातृ का माता, वैसे दुहित्री का दुहिता, मातृ का मातरौ, दुहित्री का दुहितरौ, ठीक, वैसे ही बना लीजिएगा। पर दो शब्द हम लेके चल देते हैं एक साथ। एक तो इधर आ जाइए प्रभु, हाँ देखिएगा शब्द कौन कौन सा है। एक इधर हम लिख लेते हैं कौन कौन से, मातृ और फिर दुहित्री, और कौन कौन सा था, ननांद्री, ठीक, और एक यात्री। ये चार शब्द एक तरह चलेंगे, ठीक, चार शब्द एक तरह चलेंगे और सस्री शब्द एक तरह चलेगा अलग। ठीक, पहली बात, जब सुप्रत्यय लगेगा इन सब के बाद तो एक जैसा ही रूप। सुप्रत्यय लगा तो कौन सा नियम लग गया? ऋदुशनस पुरुदंसो नेहसांच, पढ़ चुके हैं नियम। ऋकारांत शब्द हो, उसनस शब्द हो, पुरुदंस शब्द हो, अनेहस शब्द हो, इन सभी शब्दों के अंतिम वर्ण ऋ के स्थान पर अनंग हो जाया करता है। तो इन सभी का ऋ हट जाएगा, इन सभी का ऋ हट जाएगा, इनके स्थान पर हो जाएगा अनंग। यानी ये क्या बन जाएगा, मैं सभी लिख दे रहा हूं, मातन, दुहितन, ठीक, क्या बन जाता है? दुहितन। इसी तरह ननांदन, ठीक, ननांदन, और फिर यातन, ये चार बन जाएगा ना, अनंग आदेश होने पर अन बचने पर। इसी तरह यहां क्या बन जाएगा? श्वसन, अनंग आदेश री के स्थान पर हो जाएगा तब, ठीक है। अब आपने सर्वनाम स्थाने चा संबुद्धो पढ़ा था, उससे उपधा का दीर्घ कर दिया, नहीं यहां यहां नहीं लगेगा, नहीं लगेगा, नहीं लगेगा, यहां यहां लग जाएगा, यहां लग जाएगा, हाँ यहां यहां नहीं लगेगा, ठीक है। तो यहां क्या हो जाएगा? सर्वनाम स्थाने चा संबुद्धौ, उपधा को दीर्घ करेंगे, ठीक है। तो आ, क्या बन गया यहां? तो अपत्रिंत्रित सस्रीन अपत्री लग जाएगा, ठीक, उपधा को दीर्घ कर देगा, यहां श्मशान हो गया, ठीक है। अब इसके बाद लगे हुए सुप्रत्यय के सा को हलंग्याभ्यो दीर्घासुति से पृक्तम हल से लुप्त कर देंगे, हलंत शब्द हो जाने के कारण, और ना को नला नलोप प्रातिपदिकांत से लोप कर देंगे, तो याता दुहिता बन गया, याता दुहिता माता ननांदा बन गया। अब जब औ इत्यादि प्रत्यय लगेगा तो मैं आपको लिख देता हूं, औ इत्यादि प्रत्यय लगेगा जब औ जस इत्यादि, तो यहां पर तो अपत्रिंत्रित सश्रीण अपत्री से यहां पर उपधा की वृद्धि हो जाएगी, पर यहां नहीं हो पाएगी। उपधा को दीर्घ हो जाएगा, वृद्धि नहीं दीर्घ, उपधा को दीर्घ यहां हो जाएगा पर यहां नहीं हो पाएगा। क्यों? अब देख लीजिए, यहां मातृ शब्द के बाद औ प्रत्यय, इन सभी के बाद प्रत्यय कौन सा लगा? मैं सभी के बाद एक साथ लिख रहा हूं, प्रत्यय लगा औ, ठीक। तो ऋतोंगी सर्वनाम स्थानयो एक सूत्र पढ़ा था, ङी प्रत्यय लगा हुआ हो या सर्वनाम स्थान प्रत्यय लगा हुआ हो तो ऋकारांत शब्द के री के स्थान पर गुण हो जाया करता है, गुण होगा अ, उरण रपरा से रपर होकर आ जाएगा मातर, ठीक, मातर दुहितर, ठीक। एक मिनट, ये क्या हो रहा है? दुही तर, फिर इसी तरह ननांदर, और इसी तरह यातर, ठीक है। और यहां क्या बन जाएगा? स्वसर। यहां उपधा को दीर्घ हो जाएगा। अब त्रिंत्रित स्वश्री नप्त्री इत्यादि सूत्र में स्वश्री शब्द का ग्रहण होने के कारण यहां उपधा को दीर्घ हो जाएगा, लेकिन इन सब जगह पर नहीं हो पाएगा। तो यहां स्वसार औ स्वसारौ, स्वसार अस स्वसारस स्वसारः, है ना, स्वसा स्वसारौ स्वसारा, ऐसा रूप बनेगा। पर यहां माता मातारो नहीं बनेगा, क्योंकि अब त्रिंत्रित सूत्र से उपधा को दीर्घ नहीं होगा, मातरौ ऐसे गुण हुआ, औ जुड़ गया, मातर औ मातरौ दुहितरौ ननांदरौ यातरौ, मातरः दुहितरः ननांदरः और यातरः, शस प्रत्यय जस प्रत्यय लगने पर, ठीक है। अम प्रत्यय लगने पर भी ऋतोंगी सर्वनाम स्थानयोः से गुण होगा, तो ननांदर मातर यातर इत्यादि बनेगा ही, ठीक। और यहां भी स्वसर बनेगा, पर अब त्रिंत्रित से यहां पर वृद्धि हो जाएगी, वो दीर्घ हो जाएगा, यहां पर दीर्घ हो जाएगा उपधा को, ठीक, यहां पर उपधा को दीर्घ हो जाएगा, लेकिन यहां उपधा को दीर्घ नहीं हो पाएगा, ठीक है, स्पष्ट है। तो यहां यहां स्वसारम बनेगा, पर यहां दुहितरम ननांदरम मातरम और यातरम, उपधा को दीर्घ नहीं हो पाया, ठीक है। फिर इसके बाद आउट, तो स्वसारौ परमातरौ यातरौ दुहितरौ ननांदरौ, ठीक है। शस शस लगने पर समान हो जाएगा सभी का रूप, क्योंकि अब शस प्रत्यय तो सर्वनाम स्थान है नहीं, तो अब त्रिंत्रित स्वश्रीन अप्त्री इत्यादि सूत्र लगेगा नहीं, वो सर्वनाम स्थान है प्रत्यय में लगता था, है कि नहीं। तो जब शस प्रत्यय लगा तो स्वश्री और शस मैं एक ही जगह बना रहा हूं, बाकी अब और सब जगह बनाते चलिएगा, ठीक। इसी तरह खाली एक जगह बना दे रहा हूं, बाकी सब में जोड़ दूंगा, ठीक है। स्वश्री शस, शस में से बचा क्या, अस, अस बचा। और फिर प्रथमयो पुरुष वर्णा लगना चाहिए कि नहीं लगना चाहिए? लगना चाहिए, तो प्रथमयो पुरुष वर्णा लग गया, री दीर्घ हो गया, स्वश्रीस, ठीक। सा को सजुषो रू से रू करके इसके स्थान पर विसर्ग कर लेंगे, विसर्ग कर लेंगे तो सश्री। इसी तरह मातृ, दुहित्री, ननांद्री, यात्री, ये बन जाएगा, बन जाएगा। फिर इसके बाद टा प्रत्यय लगा, ठीक, टा प्रत्यय लगा, शब्द कौन सा है, फिर से मैं लिख रहा हूं, शब्द वही है सस्र, प्रत्यय लगा टा, बच्चा आ, ठीक, सस्र आ, ठीक है। इको यणचि, इको यणचि हो गया, री को र हो गया, तो स्वस्रा, मात्रा, दुहित्रा, ननांद्रा, यात्रा, ठीक। यात्रा वो वाली यात्रा नहीं है, ठीक। तो वो यात्रा प्रथमा विभक्ति वाली है जो हम करते हैं, और वो यात्रा तृतीया विभक्ति वाली है, है ना। यात्रा, यात्री शब्द का वैसे अर्थ आ, क्या कहते हैं, यात्री शब्द का अर्थ शायद देवरानी जेठानी होता है, ठीक, देवरानी जेठानी होता है यात्री शब्द का अर्थ, देख लीजिएगा। पर हाँ, पति भ्रातृ पत्नी, पति भ्रातृ पत्नी मतलब पति के भाई की पत्नी। अब पति की भाई की पत्नी वो जेठानी भी हो सकती है, देवरानी भी हो सकती है, ठीक है, इसलिए यात्री शब्द कहा। तो अब इतनी बात स्पष्ट है। तो अब स्वसरा बना, स्वसरा मात्रा दुहित्रा ननांद्रा यात्रा बन गया। अब फिर स्वश्रीभ्याम मातृभ्याम दुहितृभ्याम ननांद्रिभ्याम यात्रिभ्याम, स्वश्रीभिः मातृभिः दुहितृभिः ननांद्रिभिः यात्रिभिः बन गया। सभी बन रहे हैं ना। फिर इसके बाद गे प्रत्यय लगा, गे प्रत्यय लगा तो स्वश्री गे, गे में से बचा क्या है? ए, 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 गे में से क्या बचा है? ए। तो इको यणचि, इको यणचि से इस री को, अब देखिए, अब इस री को आप ऐसे र करते जाएंगे तो ये हो जाएगा स्वस्र, है ना, ए जुड़ जाएगा स्वस्रे। इसी तरह मात्रे, पित्रे इत्यादि बनाया ही था हमने, क्रोष्ट्रे बनाया ही था, मा, पित, मात्रे दुहित्रे ननांद्रे यात्रे, ठीक है। भ्याम भ्यस हो जाएगा। ngसी और ngस में आते हैं, अब ngसी और ngस प्रत्यय में आते हैं। ngसी और ngस प्रत्यय लगने पर बचता है अस, बचता है ना। यहां पर क्या होता है? रित उत लगता है कि नहीं? रित उत लगता है। ऋकारांत शब्द के बाद ngसी और ngस का आ हो तो पूर्व और पर दोनों के स्थान पर ये भी हट जाएगा, ये भी हट जाएगा, दोनों के स्थान पर आ जाएगा उ। उरण रपरा से रपर होकर उर आ जाएगा, ठीक। तो क्या बन जाएगा देख लीजिए, ये रहा स्व, ये रहा स्व आधा हो गया, ठीक, और ये ngस प्रत्यय का अस का आ चला जा चुका है, केवल स बचा हुआ है, ठीक। ऐसा बन गया ना स्वसुर। रात सस्य से इस स का लोप हो जाएगा, रकारांत रेफांत के बाद संयोग का संयोगांत स का लोप हो जाता है, और इस रा का खरवसाने और विसर्जनीय से विसर्ग हो जाएगा, ठीक। तो स्वसुः, इसी तरह मातुः, दुहितुः, ननांदुः, यातुः बनेगा। एक जैसे नियम लग रहे हैं, खाली प्रथमा द्वितीय में अंतर पड़ रहा है।
फिर इसके बाद घसी और घस हो गया, भ्याम भ्यस भी हो गया, ओस की बारी आई। स्वश्री ओस, यह ओस कैसा हो, षष्ठी वाला हो चाहे सप्तमी वाला हो, सश्री ओस जुड़ा क्या, री के स्थान पर हो गया र हो जाएगा, री के स्थान पर इको यणचि से र हो जाएगा, सस्रोस सस्रोह बन जाएगा। इसी तरह मात्रोह, दुहित्रोह, ननांद्रोह, यात्रोह, स्पष्ट है। फिर इसके बाद आम प्रत्यय लगाते हैं। कौन सा प्रत्यय लगाते हैं? आम। स्वश्री आम, स्वश्री आम, ह्रस्व नद्यापुनुट लगेगा ना, तो आम बन जाएगा नाम, स्वश्री नाम हो गया। रिवर्णान्नस्य रिवर्णान्नस्य नत्वम वाच्यम, तो ना के स्थान पर ना हो जाएगा शस्त्रनाम, नाम इसे दीर्घ भी होगा, ठीक। तो स्वश्रीणाम, मातॄणाम, दुहित्रीणाम, ननांद्रीणाम और यात्रीणाम, स्पष्ट है। ये किसी किसी को यात्री यान जैसा दिखाई पड़ रहा होगा, पर यह यान नहीं है, ये त्रि है, यात्री, ठीक है। इतनी बात स्पष्ट है। फिर अब स्वश्री के बाद ङी प्रत्यय लगा, ङी में से बचा क्या? ई। यहां ऋतो ङी सर्वनाम स्थान हो लग जाएगा। ङी प्रत्यय हो या सर्वनाम स्थान प्रत्यय हो तो री के स्थान पर गुण हो जाया करता है। अब ये रहा री, इसके स्थान पर गुण हो जाएगा। ये जो री ह्रस्व वाला था उसके स्थान पर गुण होकर अर बन जाएगा स्वसर, स्वसरी, स्वसर ई स्वसरी। इसी तरह मातरी, दुहितरी, ननांदरी, यातरी बन जाएगा। स्पष्ट है। फिर ओस तो बना ही लेंगे आप इको यणची लगा करके, और सुप स्वश्रीषु, खाली सुप के सु को दंत से मूर्धन्य करना रहेगा बस, ये आदेश प्रत्यय नियम लगाकर। तो मातृषु, दुहितृषु, ननांद्रिषु, यात्रिषु और फिर उसके बाद स्वश्रीषु बन गया। संबोधन के एक वचन में अलग रूप बनता है, संबोधन के एक वचन में अलग रूप बनता है, पर द्विवचन बहुवचन का बना चुके हैं। ससारौ ससारः और मातरौ मातरः, दुहितरौ दुहितरः, यात्रौ यातरः, ननांदरौ ननांदरः। औ औ और जस लगने पर क्या बनता है वो बन चुका है। केवल सुप्रत्यय लगाने पर क्या बनता है?
स्वश्री सु का बचा स। यहां तो वो क्या कहते हैं, पहले कौन सा नियम लगाएंगे? पहले ह्रस्व है, एक मिनट, हम पितृ शब्द में क्या कर रहे थे? पितृ शब्द में ऋतो ङी सर्वनाम स्थानयो, ठीक, ऋतो ङी सर्वनाम स्थानयो से गुण कर रहे थे ना। ऋकारांत शब्द है ङी और या सर्वनाम स्थान प्रत्यय पर में है, ठीक। वो वो वाला नियम तो लग नहीं पाएगा, कौन सा? अरे जो ऋदुशनस पुरुदंसो ने हसाम च, वो नहीं लग पाएगा क्योंकि असंबुद्धि सु होना चाहिए, ये संबुद्धि वाला सु है, ठीक। तो सश्री स, इस स जो है इसके कारण री को गुण हो गया, बन गया स्वसर। एक मिनट, दूसरे वाला कलर, ससर स, ठीक। यहां आप चाहें तो रात सस्य कर दिया आपने, कर दिया ससर, और रा के स्थान पर खरवसाने और विसर्जन यहां से विसर्ग कर दिया स्वसह, ठीक। इसी तरह हे मातः, हे दुहितः, हे ननांदः, हे यातः, ठीक, स्पष्ट है। तो ये सभी स्वश्री इत्यादि जो छह शब्द थे उन सभी शब्दों को हमने देख लिया, यानी ये शब्द बनाना जान गए, ये तीसरा चतस्रा ननांदा दुहिता याता माता, ये सात बना लिए, ठीक। अब देख लीजिए इस इस लिंग को समाप्त करके ही तब चलेंगे, क्लास थोड़ा भले लंबा खींचे चलेगा ना। स्वसा स्वसारु बना लिया आपने। माता पितृवत, माता शब्द पितृ शब्द की तरह चलेगा, केवल शस प्रत्यय लगे रहने पर मातृ हो जाएगा, न नहीं हो पाएगा। पितृन बना था या मातृ ही बन जाएगा, तस्मात् छसो न पुंसी से ना होता, वो पुल्लिंग में ही होता, स्त्रीलिंग में होता नहीं है, ना नहीं हो पाएगा, उसको स को रुत्व होकर विसर्ग हो जाएगा, खाली इतना अंतर, ठीक। अब द्यौ शब्द था, दो शब्द और नहीं, दो एक द्यौ रा और नौ, तीन शब्द और बचे। अभी हमें लगा था खत्म हो गया, अभी तीन शब्द और बचे हैं। आप सब अगर सुनना चाहें तो अभी आज ही बता दें, नहीं तो पढ़ना चाहें तो कल बता देंगे। आज ही आज ही बताना सुनना चाहेंगे तो आज ही बता देंगे, और यदि चाहते हैं कि अभी कल देखें तो कल बता देंगे, कल भी समाप्त। लेकिन कल शाम को इस समय अष्टमी शुरू हो जाएगी, है ना, तो आज ही खत्म कर दिया जाए, थोड़ा सा लंबा खींच लिया जाए, कोई दिक्कत नहीं, भोजन वोजन का तो कोई टेंशन है नहीं। हम्म तो चलिए, द्यौर गोवत, द्यौह लिखा है पर मूलतः शब्द है द्यो, ठीक, मूलतः शब्द है क्या? द्यो। ये द्यो शब्द गो शब्द की तरह रहे। द्यो शब्द स्त्रीलिंग है, गो शब्द पुल्लिंग है। द्यो शब्द स्त्रीलिंग है, गो शब्द पुल्लिंग और स्त्रीलिंग दोनों था। गो शब्द पुल्लिंग स्त्रीलिंग दोनों था, पर गो की तरह ही चलेगा। क्यों? क्योंकि वहां तो गोतोणित कहा था, पर गोतोणित सूत्र का अर्थ बताते समय ओकाराद विहितम सर्वनाम स्थानम मृद्वत ऐसा कहा गया था। सूत्र था गोतोणित, पर सूत्र की वृत्ति बताते समय यदि आपको ध्यान हो तो मैंने बताया था कि सूत्र में भले ही गोतः कहा है, पर उसके बाद वार्तिक आया। वार कहीं कहीं कुछ लोगों का मत है, वार्तिककार का मत है, कुछ लोग कहते हैं कि भाष्य का भी मत यही है कि गो शब्द में जो गो कहना था उसकी जगह ओतः कह देना चाहिए, ओतः अणित। ओकारांत शब्द के बाद आने वाला सर्वनाम स्थान प्रत्यय अणित हो जाता है। तो यानी द्यो शब्द के बाद भी लगने वाला सर्वनाम स्थान प्रत्यय अणित हो जाएगा। यानी सर्वनाम स्थान प्रत्यय कौन कौन सा? सु औजस अम औट, यही पांच प्रत्यय है कि नहीं? यही पांच प्रत्यय है ना। तो यहां देखिएगा द्यौर गौवत, इस शब्द को देखिएगा एक मिनट, यात्री इत्यादि शब्दों को देख ही लिया आपने। द्यौर गौवत, हाँ चलिए, शब्द क्या है? द्यौ, एक मिनट, द्यौ प्रत्यय लगा सु या औजस अम औट, इतने में से कुछ भी लगे, सु औजस अम औट, तो क्या हो जाएगा? गोतोणित सूत्र से ये ये पांचों प्रत्यय सु औजस अम औट अणित माने जाएंगे, और अणित माने जाएंगे तो अचोणिति से वृद्धि हो जाएगी, तो द्यौ बन जाएगा, द्यौस, ठीक, द्यौस बन जाएगा। स को विसर्ग कर लेंगे द्यौ, जैसे गौ वैसे द्यौ। और जब औ प्रत्यय लगेगा तो भी णित होगा, तो भी णित होगा, तो भी अचोणिति से वृद्धि होगी, औ हो जाएगा। एचो ये वायावा से आव आदेश कर देंगे तो द्यावौ, ठीक, जस रहेगा तो अस होगा, द्यावस बन जाएगा क्या? द्यावह, ठीक। इसी तरह फिर आ, क्या हो गया? द्यौ द्यावौ द्यावह। फिर हाँ एक और बात, द्यौ क्या हो गया? द्यो अम, यहां ऋतोंगी सर्व ये सॉरी यहां वो सीएम नियम लग रहा था कौन सा? पहले तो नियम लगा गोतुणित, णित करने लगा, णित होने के कारण अचोणिति का वृद्धि कर डालो, लेकिन औतोम शसोह, औतोम शसोह नियम पढ़ा था, वो क्या कहा था? आ ओतः आ ओतः अम शसोह, क्या अम या शस प्रत्यय लगे हुए हो, अम या शस प्रत्यय लगे हुए हो तो ओ के स्थान पर आ हो जाता है। ठीक, अम या शस प्रत्यय लगे होने पर ओ के स्थान पर आ हो जाएगा तो द्यो के स्थान पर द्या हो जाएगा, तो द्याम। ठीक, द्यौ द्यावौ द्यावः द्याम। पर औ प्रत्यय लगा रहेगा औट तो द्यावौ, शस लगा रहेगा तो शस का अस है द्या अस द्यास, सा को रुत विसर्ग कर लेंगे द्याह। ठीक, तो द्यावौ द्याह इत्यादि रूप बन गया। फिर इसके बाद हाँ आ, अब द्यौ, द्यो शब्द है द्यो, अब तो गणित बचेगा नहीं आउट शस के बाद, आउट के बाद तो कोई बचा नहीं गणित। तो अब अगर प्रत्यय का पहला वर्ण स्वर वर्ण है तो अब आदेश कर दीजिए, प्रत्यय का पहला वर्ण व्यंजन है तो वैसे का वैसे जोड़ दीजिए। टा तो आ बचा, अब आदेश कर दिया द्यवा, द्यवा, अब आदेश हो गया। भ्याम तो द्योभ्याम, भीस तो द्योभिस द्योभि, ठीक, गे तो द्यवे, अब आदेश हो गया। भ्याम द्योभ्याम, द्योभ्यः, द्यवः है ना, द्यवः, यही तो रूप बना था। आ, नहीं, वहां क्या हो जाता है, द्यो द्यवः रूप नहीं बनेगा, ओकारांत है ना, ओकारांत है तो घसी घसोश्च नियम लगेगा। ओकारांत होने के कारण ओकार के बाद घसी और घस का आ आ रहा हो तो पूर्व रूप हो जाता द्योस, और फिर स को ऋतु विसर्ग द्योह रूप बन जाएगा, द्योह। ठीक, जैसे गोह बना था वैसे ही द्योह, पंचमी षष्ठी एक वचन में द्योभ्याम द्योभ्या, फिर द्योह, और फिर उसके बाद आ, ओस प्रत्यय रहेगा तो ओस के ओ पहला वर्ण स्वर वर्ण है इसलिए अब आदेश हो गया जाएगा द्यवोस द्यवोह। आम प्रत्यय रहेगा तो द्यो आम, ह्रस्व नहीं है, नदी संज्ञा नहीं है, आबंत नहीं है तो नुट आगम होगा नहीं, यानी आम का आम ही बचा रह जाएगा, द्यो आम द्यवाम, अब आदेश हो जाएगा। ठीक, फिर द्यो गी, गी का बचा ई, एचो यवायावा से अब आदेश कर दिया द्यवी, द्यवी बन जाएगा। फिर विद्या का उल्टा नहीं, विद्या का उल्टा नहीं, विद्या का उल्टा द्यवी। ठीक है, तो आ, फिर क्या हो गया, द्यवोह, फिर द्यवोह और फिर द्योषु, द्योषु मूर्धन्य हो जाएगा। ठीक, फिर इसके बाद संबोधन के एक वचन में औ तो वो क्या लगेगा, कौन सा नियम? गोतोणित, गणित होने के कारण वहां ऐसा तो नहीं था संबुद्धि से वर्जित होना चाहिए, ऐसा तो कोई नियम नहीं था। तो द्यो सु सर्वनाम स्थान गणित होने के कारण द्यो को वृद्धि हो जाएगी अचोणिति से, तो द्यौस स को ऋतु विसर्ग हो जाएगा द्यौ। ठीक है, आ, वो वृद्धि हो जाने के कारण वृद्धि हो जाने के कारण एंग रहा नहीं, तो एंग ह्रस्वात् संबुद्धि लगेगा नहीं। ठीक, तो द्यौ बन जाएगा। ठीक है, इतनी बात स्पष्ट है। अब इसके बाद हाँ, हे द्यौ या हे द्यो बनाया है, क्या बनाया है? हे द्यो, देख लीजिएगा कोई पुस्तक में गोविंदाचार्य जी क्या बनाए। मुझे द्यो अगर बनाना होगा तो जस्ट एक मिनट, तो पहले एंग एंग ह्रस्वात् संबुद्धे से लोप कर देंगे, लोप हो जाने के कारण एंग ह्रस्वात् संबुद्धे, एक मिनट, द्यौ ही बनना है, हे द्यौ ही बनना चाहिए। ठीक है, हे द्यो नहीं बनेगा, हे द्यौ विसर्ग सहित। ठीक है, गौ बनाया था ना, हाँ, तो वैसे ही। फिर इसके बाद देउर गौवत हो गया, ये राह पुंवत, राह पुंवत शब्द है। ये राह पुंवत का मतलब क्या है कि रई शब्द है, वो पुल्लिंग और स्त्रीलिंग दोनों प्रकार का होता है, तो स्त्रीलिंग में भी उच्चारण उसका पुल्लिंग के समान ही होता है। ठीक, रायो हली नियम लगेगा। रायो हली क्या नियम क्या कहता है? देखिए शब्द क्या है, रई। यदि प्रत्यय का पहला वर्ण हल है, प्रत्यय का पहला वर्ण हल है, तो रायो हली से रई के स्थान पर रा हो जाएगा, मतलब ऐ के स्थान पर आ हो जाएगा, तो रा हो जाएगा, बस इतने। अब प्रत्यय का पहला वर्ण स्वर वर्ण है तो रई जुड़ेगा, प्रत्यय का पहला वर्ण व्यंजन वर्ण है तो रा जुड़ेगा, बस। ठीक है, जैसे रई सु, प्रत्यय वर्ण का पहला वर्ण व्यंजन वर्ण है इसलिए रा हो जाएगा, रायो हली है ना, सु का स हल है तो स को विसर्ग हो जाएगा राह, क्या बना राह, ऐसा वाला। फिर रा रई औ, प्रत्यय का पहला वर्ण व्यंजन है इसलिए रायो हली लगेगा नहीं, रा हो नहीं पाएगा तो औ जुड़ जाएगा, राई औ रायौ, आय आदेश हो जाएगा, एचो यवाया वाह। ठीक है, रई अस राय अस रायस रायह बन जाएगा। ठीक, रई अम रायो हली लगेगा नहीं, प्रत्यय का पहला वर्ण स्वर वर्ण है तो आय आदेश करना है। प्रत्यय का पहला वर्ण है व्यंजन स्वर तो आय आदेश हो जाएगा कि नहीं, एचो यवाया तो राय बन जाएगा, राय अस रायस राय अम रायम राय औट रायौ। ठीक, राय शस राय, ऐसा ही रूप बनेगा ना। फिर उसके बाद राय रा रईटा राय रई आ राया, भ्याम रहेगा तो रायो हली लग जाएगा, तो रई के स्थान पर रा हो जाएगा, राभ्याम रा भी। पर ये हुआ तो राये, ठीक, राये अग्ने नय सुपथा राये, वहां राये है तो राये हो गया। फिर उसके बाद राभ्याम राभ्यः, फिर रई अस रायस रायः, पंचमी षष्ठी में रायः और राभ्याम राभ्यः, षष्ठी में भी रायः। फिर रयोः, नहीं रयोः नहीं रायोः, आय आदेश होगा ना, आय आदेश, र रई ओस राय ओस रायोस रायोः। फिर फिर उसके बाद रायाम, रई आम, रसन अध्यापन उठ तो लगेगा नहीं, आम का आम बचा रहेगा, एचो एवाया से आय आदेश हो जाएगा, राय आम रायाम, ठीक। फिर राई राई रई ई है, राय बन जाएगा, ई जुड़ जाएगा, राई रायोह रासु रासु, सुप प्रत्यय जुड़ेगा तो रायो हली लग जाएगा, आ बन जाएगा तो दंत सा को मूर्धन्य श नहीं हो पाएगा, नहीं हो पाएगा ना, रासु बन गया। अब फिर इसके बाद हे रा, हे राह विसर्ग होगा, ठीक है, हे राह हे रायो हे राया, वैसे ही जैसा प्रथमा में बना था वैसे, ठीक है। अब ये हो गया राह पुंवत, पुंलिंग शब्द में जैसे बनाया था वैसे बना लीजिए। और एक नौ शब्द स्त्रीलिंग है, जैसे ग्लौ शब्द बनाया था वैसे नौ शब्द बना लीजिए। ग्लौ शब्द हम पुल्लिंग में बना चुके हैं, वैसे ही नौ शब्द बना लीजिए। क्या है, सिंपल बात है, प्रत्यय का पहला वर्ण व्यंजन तो नौ का नौ बचा रह जाएगा, और प्रत्यय का पहला वर्ण स्वरवर्ण तो नौ के औ के स्थान पर आव आदेश हो जाएगा, ठीक। तो नौ क्या बन जाएगा, या तो आव आदेश होकर नाव बन जाएगा, या तो नौ वैसे का वैसा बचा रह जाएगा। अब सु जोड़िए, नौ सु स का विद्रुत विसर्ग हो जाएगा, नाउ नौ, ठीक। नौ औ आव आदेश कर दीजिए, नावौ अस नावस नावह, ठीक, नौ नावौ नावह, नौ अम नावम, आव आदेश होगा, प्रत्यय का पहला वर्ण सर्वर्ण है। आउट नावौ शस नावस नावह, ठीक, पुल्लिंग नहीं है ये स्त्रीलिंग है, इसलिए तस्मात् पहले पहली बात तो पूर्व सवर्ण दीर्घ नहीं हुआ है तो तस्मात् शसोन पुंसी की बातें नहीं।
फिर नौ टा नावा, नावा नाव हो जाएगा। नौभ्याम ऐसे का ऐसा रह जाएगा, नौभिस नौभी, ठीक। फिर नावे क्या बन जाएगा? नावे, गे जुड़ेगा, गे का ए, नावे, नौभ्याम नौभ्यः, नावः अस, ngस का ngस और ngस, ngसी और ngस का अस जुड़ेगा तो नावस, नावः, नावः, दोनों जगह नावः नावः बनेगा पंचमी षष्ठी में। नौभ्याम नौभ्यः, नावः नावोह, उस जुड़ जाएगा, ओह बन जाएगा नावोह। फिर उसके बाद नावाम, नौ आम आव आदेश हुआ नावाम। फिर नौ ई, नी का ई बचा, नौ ई नावी बन गया नावी। फिर उसके बाद नौषु नहीं नावी नावोह नौषु, नौषु बन जाएगा। हे नौ, हे नौ, नौ का सु का विसर्ग कर लीजिएगा क्योंकि एंग तो है नहीं, एंग रसात्म बुद्धि लग नहीं पाएगा। हे नावौ हे नावा, स्पष्ट है। तो नौर ग्लौवत, नौ शब्द ग्लौ शब्द की तरह रहेगा। तो इस तरह से इत्यजंत स्त्रीलिंगा, इस तरह से अजंत स्त्रीलिंग का इति कर दिया हमने। अब परसों यानी नवमी से हम सब अजंत नपुंसक लिंग शब्द में चलेंगे, ठीक है। नौ का मतलब नौ का होता है, तो यहां पहला सूत्र अतोम से शुरू होगा। अब नपुंसक लिंग में भी बहुत ज्यादा सूत्र नहीं है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, चौदह हो गया, कितने हैं प्रभु? पंद्रह सोलह सत्रह, सत्रह सूत्र हैं, ठीक। तो सोलह सत्रह सूत्र है, उसको भी एक आध हफ्ते में निपटा दिया जाएगा। यानी अष्टमी से अगली प्रतिपदा के मध्य में भगवान ने चाहा तो वो भी नपुंसक लिंग भी खत्म हो जाएगा। फिर हलंत शब्दों की प्रक्रिया शुरू होगी। तो हलंत शब्द कैसे बनते हैं वो सब कुछ सीखा जाएगा। हलंत शब्दों में थोड़ा सा और आसानी और थोड़ी सी और जल्दी होगी, थोड़ी सी और आसानी और थोड़ी सी और जल्दी होगी, क्योंकि स्वर वर्ण तुरंत बाद में है तो संधि के काम थोड़े से कम, व्यंजन तुरंत बाद में है तो संधि के काम थोड़े से हो सकते हैं। व्यंजन वाले प्रत्यय कम है, स्वर वाले प्रत्यय थोड़े ज्यादा हैं, है ना। तो इसलिए व्यंजन वालों में ही अंतर देखना रहेगा, स्वर वालों में अंतर नहीं देखना रहेगा, तो आसानी से व्यंजन वाले शब्द समाप्त हो जाएंगे। सभी लोग जुड़े रहे, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमो नमः।